Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
नमस्कार, प्रभात खबर के वीडियो सेक्शन में मैं पंकज आप सभी का स्वागत करता हूं। पीपीएफ यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड, ये योजना किन के लिए है, किन्हें इनका लाभ ज़्यादा मिल सकता है और कौन-कौन से लोग इसमें निवेश कर सकते हैं, कितना फ़ायदा है, आज इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ सीए रंजीत बजाज हैं। 2005 से पास आउट हैं और लंबे समय से अपना फॉर्म भी चला रहे हैं। पीपीएफ में निवेश के क्या फ़ायदे हैं और कितना निवेश करना ज़रूरी है, इस संबंध में थोड़ी जानकारी पहले दर्शकों को दीजिए।
पीपीएफ एक्चुअली देखा जाए सर, ये रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है। Government of India, central government इसके इसके प्रति गारंटी देती है। ये national saving national saving institute करके है, उसके उसके तहत होता है। 1968 में पीपीएफ स्कीम शुरू की थी गवर्नमेंट ने। सो इसमें मतलब अगर फ़ायदा देखेंगे तो रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई रहता है, टैक्स बेनिफिट है। टैक्स बेनिफिट में भी तीनों प्रकार के टैक्स बेनिफिट हैं। जैसे जब आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तब आपको छूट है, जब आप इंटरेस्ट कमा रहे हैं तब आपको छूट है, जब आपका मैच्योरिटी हो रहा है तब आपको छूट है। तो ये ट्रिपल ई की कैटेगरी में आता है।
अच्छा, पीपीएफ में निवेश के लिए कैसे अकाउंट खोला जा सकता है, इसकी प्रक्रिया क्या है?
सर, पहले के ज़माने में तो लोग पोस्ट ऑफिस ही एक बड़ा जरिया था, बाद में गवर्नमेंट ने इसे बैंक में भी मोबिलाइज़ कराया। आज की दुनिया में अपने इसको ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरीके से खोल सकते हैं। ऑनलाइन जैसे बैंक में आप बैंक के किसी साइट में भी, गवर्नमेंट के साइट में जाके आप फॉर्म ए इसके लिए रिकमेंड किया गया है, फॉर्म ए भरिए और विद इन ए मिनट्स अकाउंट खुल जाएंगे, जिसमें आपसे केवाईसी डॉक्यूमेंट्स और सारे चीज़ जो प्रक्रिया है, पैन आधार मांगा जाएगा और वो आपका अकाउंट खुल जाएगा।
एक से ज़्यादा पीपीएफ अकाउंट कोई एक व्यक्ति खोल सकता है क्या?
सर, ये नहीं है, गवर्नमेंट ने इसमें रेस्ट्रिक्शन डाला हुआ है, क्योंकि गवर्नमेंट इसमें एक तो हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट देती है, तो इसमें अकाउंट सिर्फ एक अलाउ। हाँ, अगर आप अपने माइनर, अपने बच्चे के लिए अगर आप खोलना चाह रहे हैं तो एज ए कस्टडियन नाम उसी बच्चे का रहेगा अकाउंट का, खुलेगा, मतलब अकाउंट एक ही खुलेगा, आप बच्चे के कस्टडियन बोल के आप उस दूसरे अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं बस।
अच्छा, पीपीएफ अकाउंट खोलते वक्त कई बैंक हैं जो दे रही हैं ये, जो कि एक तरह से बड़ी स्कीम है, गवर्नमेंट की है, तो सभी बैंक दे रही हैं। बैंक चुनते वक्त अगर आप अकाउंट खोल रहे हैं और बैंक आपने कोई चुना है तो चुनते वक्त किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्या सतर्कता बरतनी चाहिए?
सबसे पहले तो मैं सबको बोलूँगा पीपीएफ अकाउंट खोले, बहुत ही अच्छी स्कीम है। पंद्रह साल तक इसमें निवेश आप इन्वेस्ट निवेश तो आप बहुत समय तक कर सकते हैं, मगर ये इसमें अगर एक बार आप पैसा डाले हैं तो पंद्रह साल तक का का इसमें लॉक इन पीरियड रहता है, तो इस चीज़ को ध्यान रखना चाहिए। तो जनरली लोग अपने लॉन्ग टर्म्स गोल, जैसे बच्चे की शादी हुई या हायर एजुकेशन बच्चे का हुआ, उस सिलसिले में पीपीएफ अकाउंट खोलते हैं। और रहा बात अकाउंट बैंक हो या पोस्ट ऑफिस हो, ये कहाँ खोलना चाहिए, इसमें आप निसंदेह होके जहाँ आपको इजी आपका एसेस हो, आपके लिए अगर बैंक एसेस है तो बैंक में आप जाके खोलिए, आपके नियर में अगर पोस्ट ऑफिस है तो आप पोस्ट ऑफिस में जाके खोलिए। अब क्योंकि आज की दुनिया में ऑनलाइन चल ऑनलाइन बैंकिंग में बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट आया है, तो जो फैसिलिटी आपको बैंक में मिलेगा serve in regard of service, not in regard of return और इस चीज़ में, तो मैं आपको बोलूँगा आप अगर बैंक के थ्रू करेंगे और ऑनलाइन के माध्यम से अगर आप करते हैं तो आपके लिए थोड़ा सा इजी होगा सर्विस के रिगार्ड।
अगर किसी व्यक्ति ने अकाउंट खोल लिया है पोस्ट ऑफिस में जाके, उसका तबादला हो जाता है कहीं और, वो चाहता है कि वो अकाउंट ट्रांसफ़र करा ले, तो इसकी क्या प्रक्रिया है?
इसकी प्रक्रिया ऐसा है सर, फॉर्म फाइव डी करके आता है, वही जो मैंने आपको इंस्टीट्यूट का नाम दिया नेशनल सेविंग इंस्टीट्यूट जो है, इसमें भी आपको फॉर्म मिल जाएंगे, फॉर्म फाइव डी। अदरवाइज़ आप बैंक में भी जाओगे या पोस्ट ऑफिस में जाओगे, जहाँ पे भी आप जाओगे इसका फॉर्म मिल जाएगा। ट्रांसफ़र का एक फॉर्म आता है, फॉर्म का जो भी रिक्वायरमेंट है आप उसको पूरा फिलअप करके अगर भरिएगा, विद इन थर्टी डेज़ आपका अकाउंट अगर पोस्ट ऑफिस से आप कन्वर्ट करना चाह रहे हैं बैंक में तो बैंक में आ जाएगा, बैंक से आप पोस्ट ऑफिस में करना चाह रहे हैं तो वो भी हो जाएगा, इंटर बैंक करना चाह रहे हैं तो इंटर बैंक भी हो जाएगा। इसमें कोई भी बहुत ही लिक्विडिटी रखें, मतलब बहुत ही लिक्विड टाइप के, मतलब मूवेबिलिटी में बहुत सरकार ने इस चीज़ का बहुत ध्यान रखा और ये बहुत ही अच्छा स्कीम है।
दूसरे निवेश के लॉन्ग टर्म के जो भी इन्वेस्टमेंट हैं उसकी तुलना अगर पीपीएफ से करें तो क्या फ़र्क अंदाज़ा लगा?
देखिए सर, लोग जनरली इन्वेस्टमेंट का कंपैरिजन करते हैं रिटर्न से, डेफिनेटली करना चाहिए। As a wise investor everyone चाहेगा, हर आदमी चाहेगा कि उसका रिटर्न ज़्यादा से ज़्यादा हो। इस इन्वेस्टमेंट में रिटर्न तो है ही, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का गारंटी है नंबर वन। इनकम टैक्स से भी आपको इसमें रियायत है, इनकम टैक्स में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तब भी छूट है। सेक्शन एटी सी में आप डेढ़ लाख तक का छूट ले सकते हैं, सेक्शन टेन डी में आप उसका इंटरेस्ट का एग्जम्पशन ले सकते हैं, उसका मैच्योरिटी का भी आप एग्जम्पशन ले सकते हैं। तो पीपीएफ में आपको बहुत गवर्नमेंट ने बहुत इंसेंटिव दिए। इवन अगर आप पीपीएफ में ऐसा प्रावधान है कि इसका अटैचमेंट कोर्ट का ऑर्डर से भी नहीं किया जा सकता। पीपीएफ ही मात्र एक ऐसा इन्वेस्टमेंट है, अगर आप दिवालिया घोषित कर दिए गए और आपके पीपीएफ अकाउंट में कुछ रुपया पड़ा हुआ है तो कोर्ट उस ऑर्डर से उस पैसे को भी जब्त नहीं कर सकती। ये एक बहुत बड़ी बात है इसमें। मगर इनकम टैक्स को एग्जेम्पशन दिया गया है, अगर आपका कोई इनकम टैक्स का कोई डिमांड रेज किया हुआ है तब वो पीपीएफ अकाउंट को वो कर सकती है, बट कोर्ट का डिक्री हो या ऑर्डर हो तो इसमें आप मतलब आप सेफ हैं। मतलब
तो पीपीएफ में निवेश की सही उम्र क्या है और इसकी तय सीमा जो राशि है वो कितना?
सर इसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट पाँच सौ रुपया सालाना है और मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट डेढ़ लाख रुपया तक है प्रति वर्ष। नंबर वन, एज की कोई सीमा नहीं है, कोई भी आदमी इसको खोल सकता है।
अगर मुझे अचानक पैसे की ज़रूरत पड़ी तो क्या पीपीएफ से मदद मिल सकती है? अगर मिल सकती है तो प्रक्रिया क्या है इसकी?
सर देखिए, बेसिक इसकी इसका इस इस पीपीएफ अकाउंट स्कीम का तो बेसिक ऑब्जेक्टिव है lock in period for fifteen years, but सरकार ने ऐसा प्रोविज़न रखा है कि आप जैसे अगर आप आप इसमें लोन की भी प्रावधान है, तीन साल के बाद आप इसमें लोन, तीन से लेके छः साल के अंदर में अगर आप पीपीएफ खोले हैं तो आपको इसमें लोन की भी सुविधा है। सात साल के बाद आप अगर इससे पार्शियल विड्रॉ करना चाह रहे हैं कि आप कोई सीरियस इलनेस से प्रभावित हैं या आप अपने बच्चे को हायर एजुकेशन के लिए पढ़ाना चाह रहे हैं तो आप पार्शियल विड्रॉ कर सकते हैं। तो इसमें सब तरीके से मूवेबिलिटी दिया है, मगर पाँच साल से पहले आपको इसको प्री मैच्योर्ड क्लोजिंग अलाउ नहीं है इस पीपीएफ में, तो मिनिमम आपको पाँच साल वेट करना पड़ेगा। बट आप इन हाँ आप लोन ऑप्शन में जा सकते हैं, आपको लोन आपके डिपॉजिट पे आपको लोन मिल जाएगा और लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बहुत कम रहेगा, एक percent loan rate of interest जो आपका डिपॉजिट का रेट रहेगा उससे सिर्फ एक परसेंट ज़्यादा आपको इसमें रहेगा।
किसी वजह से पीपीएफ अकाउंट बंद हो गया, समय से पैसा नहीं जमा कराया या किसी वजह से बंद हो गया, तो उसे दोबारा शुरू करने की प्रक्रिया क्या है?
सर पहला बात तो पीपीएफ अकाउंट जो है वो बंद पंद्रह साल से पहले, ये प्री मैच्योर्ड वाला तो अलग चीज़ हो गया।
पहला
अब आप अगर इसमें होता है डीएक्टिवेट हो जाता है, आप अगर किन्हीं कारणों से आप मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज़ सालाना जमा नहीं करवा पाए तो अपने बैंक के भाषा में जैसे बोलते हैं कि अकाउंट डॉर्मेंट हो गया, उसी तरह इसमें बोला जाता है कि ये अकाउंट स्लीप में चला गया है या इनएक्टिव हो गया है। तो इसमें कोई विशेष कोई जुर्माना सरकार के तरफ से नहीं है। फिफ्टी रुपीज़ इसमें पर ईयर करके आपका पेनल्टी है गवर्नमेंट के तरफ से। आप जितने साल डिफ़ॉल्ट रहे हैं उतना साल का आपसे पेनल्टी लेके आप अपने अकाउंट को फिर से एक्टिवेट करा सकते हैं।
पीपीएफ अकाउंट जब पहले जब इस योजना की शुरुआत हुई थी तब से लेकर अब तक इसमें किस किस तरह के बदलाव आए हैं, उस संबंध में अगर कोई जानकारी देना चाहें।
सर देखिए, जब ये स्कीम शुरू हुई थी 1968 में शुरू हुई थी, National Saving Institute Government of India के द्वारा ये स्कीम निर्धारित किया गया था। उस समय रेट ऑफ इंटरेस्ट 4.68 था। इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव सरकार का यही था कि ज़्यादा से ज़्यादा सेविंग हो, लोग सेविंग मोड में आए और एक मुफ्त एक पैसा सरकार के पास भी आए ताकि सरकार उन पैसों को एक अच्छी योजनाओं में, विकास की योजनाओं में लगा सके। इस पर्याय से किया गया था। हाँ, 2021 में ऐसा चेंजेस आया है। इसमें चेंजेस में है कि आप पहले लिमिटेशन ऑफ डिपॉजिट्स था पीपीएफ में, आप डिपॉजिट्स जो था एक लिमिट निर्धारित था बारह twelve deposits in an years में आप उससे ज़्यादा नहीं कर सकते थे। उस नियम को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने चेंज कर दिया है। अब आप उसमें एन नंबर ऑफ टाइम्स, आप कितने भी बार कितने भी रुपए आप उसमें जमा कर सकते हैं पीपीएफ में। और नॉमिनेशन में भी बदलाव आया है कि आप अपने नॉमिनी को डिफाइन कर दीजिए। सो हर तरीके से ये स्कीम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लाई हैं लाए हैं ताकि हर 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 क्लास ऑफ पीपल, जो बिजनेस क्लास हो चाहे सर्विस क्लास हो, गरीब तर के लोग हो चाहे अमीर तर के, सबको मद्देनज़र रखते हुए ये सेविंग स्कीम रखा गया है।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।